Let's start start with pandas. Pandas के साथ ही हम फाइल हैंडलिंग भी देखेंगे। अब फाइल को कैसे हैंडल किया जाता है, आपके पीसीज में फाइल जब पड़ी होती है तो उनको कैसे रीड इन किया जाता है, फाइल पाथ्स क्या होते हैं और किस तरीके से फाइल को python के अंदर किसी भी डेटा को लेके आया जाता है ताकि हम उस पर कुछ एनालिसिस कर सकें। ठीक है, उस पर हम बात करते हैं। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूं और अब हम python प्रैक्टिस से एक स्टेप आगे जाने वाले हैं, which we are going to use Jupyter Notebook. Jupyter Notebook के बारे में मैंने आपको पहले नहीं बताया था, but now we are going to see. हमने जितनी भी फाइल्स पहले बनाई हैं बारह तक, सारी की सारी डॉट पी वाई थी, डॉट पाई वाली। ठीक है, अब अगर हम कोई फाइल का नाम रखते हैं तेरह अंडरस्कोर, मैं यहाँ पे लिखता हूँ pandas dot I py N B, इसको बोलते हैं I Python notebook, I py N B, I py N B, I P Y N B, इसको बोलते हैं आई python notebook. और ये नोटबुक का सबसे बड़ा फायदा ये है कि आपको कोड इस तरीके से आता है, यानी कि ये सेल आ रहा है, इसके अंदर आप कोड लिखें, प्ले का बटन दबाएं, रन का बटन दबाएं और यहाँ पे आपको आउटपुट आ जाएगी। फिर अगला कोड, फिर अगली आउटपुट, फिर अगला कोड, फिर अगली आउटपुट। तो ये जो हम काम फाइलों का करते गए हैं ना, वो एक ही नोटबुक के अंदर भी हो सकता था। ठीक है, और इसको बोलते हैं Jupyter notebook by the way, और ये हम Visual Studio Code के अंदर यूज कर रहे हैं। ठीक है, इसके अलावा भी आप काफी ट्यूटोरियल्स देखेंगे जो ऑनलाइन जाके वो यूज करते हैं Jupyter Notebook, और गूगल कोलैब भी आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं गूगल कोलैब पे जाता हूँ, which is not our topic, but I am just going to show you कि गूगल कोलैब के ऊपर भी इस तरीके से आप नोटबुक को चलाते हैं, लाइक this. File, मैं यहाँ से न्यू नोटबुक ओपन करता हूँ। अगर मेरे से ये लॉगिन, बिल्कुल लॉगिन मांगना था इसने, सो यहाँ पे भी आप, आपके पास अगर आप लॉगिन करें तो ये सेल होता है, इसके नीचे आउटपुट आ जाती है, फिर अगला सेल, फिर उसकी आउटपुट, फिर अगला सेल, उसकी आउटपुट। तो इस तरीके से हम Jupyter Notebook को यूज करते हैं। अब से आगे हमने Jupyter Notebooks को यूज करना है until we develop some kind of softwares या वेब एप्स। ठीक है, तो Jupyter Notebook को अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। अब इस लेक्चर के अंदर क्योंकि हम Pandas और Jupyter Notebook दोनों को देख रहे हैं, सबसे पहले आपने कर्नल साहब सेलेक्ट करने हैं। ये वो वाले कर्नल साहब हैं जो आपने एक एनवायरनमेंट बनाया था, टॉगल करने के बाद आपको नजर आएगा M L dot M L underscore E N V. अब आपने क्या करना है, कर्नल सेलेक्ट करने से पहले, इससे पहले आपने यहां पे लिखना है पिप इंस्टॉल आई पाई कर्नल, यानी कि आई पाई कर्नल। समझ आई बात की? आप कर्नल को आवाजें दे के बुला रहे हैं कि आई पाई कर्नल जरा कम करना है।
वो होता है ना अक्सर औकात घर पे मिस्त्री मजदूर लोग आए यार यार इत्थे भी सीमेंट लाई, तो हम वही काम कर रहे हैं कि यार इधर भी सीमेंट लगाना, आई पाई कर्नल। बेसिकली ये कर्नल है और इसे हम इंस्टॉल करते हैं इस इन्वायरमेंट के अंदर M L underscore E N V, ठीक है। और ये इस तरीके से इंस्टॉल होगा and takes a little bit of time, क्योंकि इसने तकरीबन कोई डेढ़ दो सौ एम बी का डेटा डाउनलोड करके उसको रन करना है और डिफरेंट किस्म की, अ, जो इनलाइन लाइब्रेरीज है उनको इंस्टॉल करना है। It will take a little bit of time. Otherwise आप जब सिलेक्ट कर्नल करेंगे तो आपके पास ऑलरेडी ऑप्शन भी आ जाएगी, but this way is faster. ये देखिए मेरे बातें करते करते आपके पास ये कर्नल साहब इंस्टॉल हो गए हैं, ठीक है। मैं यहाँ से बंद करता हूँ, सिलेक्ट कर्नल पे मैं क्लिक करूंगा और यहाँ से python एनवायरनमेंट, क्योंकि हम python को यूज करने वाले हैं, इस पे क्लिक करूंगा, एमएल एनवायरनमेंट वाला कर्नल मैंने सिलेक्ट कर लिया इंस्टॉल करने के बाद, ठीक है। समझ आ गई बात की जी? ये कर्नल साहब मेरे पास सिलेक्ट हो गए। अब हमने जितने वेरिएबल्स पढ़े हैं, जितनी चीजें पढ़ी हैं, वो सारी यहाँ पे आप यूटिलाइज करेंगे। In addition I am going to show you एक अदर लैंग्वेज जिसका नाम है मार्कडाउन, ये वाली, ठीक है। और इस पे आज मैं आपको 74 मिनट्स की या 72 मिनट्स का एक लेक्चर मैं भेजने वाला हूं जो आप देखेंगे और आपको मार्कडाउन की पूरी की पूरी लैंग्वेज 72 मिनट्स के अंदर रट जाएगी। बिलीव मी, बहुत आसान है 72 मिनट्स के अंदर, ठीक है। तो हम मार्कडाउन वहां से सीखेंगे, बट फॉर नाउ आपने कोड का सेल ऐड करना है। यहाँ से प्लस बटन से कोड का सेल ऐड हो जाएगा। यहाँ पे आपके पास अगर कोई सेल नहीं है तो यहाँ पे कोड आ रहा है, इस पे क्लिक करें, फिर कोड आएगा, अगला सेल आ गया। तो इस तरह सेल बाय सेल हम चलते हैं, एक दो तीन सेल हो गए कोड के, ठीक है। और हर कोड को हम सेपरेटली रन कर सकते हैं। सही हो गया। तो ये हो गया जी हमारे पास Jupyter Notebook. अच्छा, हम सभी को इकट्ठा भी रन कर सकते हैं, हम रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। यही नहीं, अभी और सुनिए, यहाँ पे वेरिएबल्स हमारे पड़े हुए हैं, जितने हम वेरिएबल बनाएंगे वो यहाँ पे स्टोर हो जाएंगे। For example x is equal to 12, ये हमने एक वेरिएबल बनाया, मैं यहां से इसे रन करता हूं, ये रन हो गया, ये वेरिएबल पे मैं जाऊं, यहां पे ये एक्स स्टोर हो गया। अगर मेरे 26 वेरिएबल्स भी होंगे, सारे के सारे यहाँ पे स्टोर होते जाएंगे, and you can actually view those variables, ठीक है, जो हम पढ़ते आए हैं पहले। अच्छा, वेरिएबल्स हो गए, फिर आप आउटलाइन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास डिफरेंट किस्म की इसकी आउटलाइन आने लग जाएगी, which we don't need at this moment, और इस वजह से मैंने इसको हाइड किया हुआ था। और फिर यहां से आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं इसको पूरी, अ, डिफरेंट फाइल्स के अंदर, कस्टमाइज लेआउट कर सकते हैं एंड डिफरेंट अदर थिंग्स आप इस पे परफॉर्म कर सकते हैं। बट फॉर नाउ अगर आप यहां पे देखें तो ये बटन है रन बाय लाइन, यानी कि F10 दबाएंगे तो run by line by line ये रन करेगा। इसका मतलब ये है कि एक सेल से ऊपर वाले सारे सेल चला दो, इसका मतलब है कि एक सेल से नीचे वाले सारे सेल चला दो, ठीक है। अब इसका क्या मतलब है, यू स्प्लिट द सेल, ठीक है। मतलब मैंने यहां पे एक्स लिखा है, यहां पे y इज इक्वल टू बारह लिखा है। लेट्स सी ये क्या काम करता है। स्प्लिट द सेल, ठीक है, दो सेल्स के अंदर कोड को स्प्लिट कर देता है। And then there are many other things which you can see here. L दबाएंगे तो लाइन नंबर आ जाएंगी सेल की, सिर्फ एल दबाने से। और अगर मैं सेल के अंदर हूं, एस्केप दबाऊंगा सेल से बाहर चला गया, एंटर दबाऊंगा तो सेल के अंदर आ गया। एस्केप एंटर, मैं दोबारा से करके दिखाता हूं, एस्केप एंड एंटर, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको रन कर सकते हैं। और अगर आपने एक स्पेसिफिक सेल को एंटर करना है, रन करना है, तो आप क्या करेंगे, कंट्रोल एंटर, कंट्रोल एंटर करेंगे तो ये सेल रन कर जाएगा, कंट्रोल एंटर, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास ये सेल रन हो गया है। अब हमने क्या करना है, ये हमारे पास पूरी की पूरी एक नोटबुक की फाइल जो है वो बन चुकी है। अब इसमें हम पहला काम करते हैं, अपना कोड लिखते हैं। मैं दो लाइब्रेरीज को यहाँ पे यूज करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि हम किस तरीके से अपना डेटा लेके आते हैं और डेटा किस तरीके से स्टोर होता है and how we can handle that data. Ready हैं जी आप? Let's do it. सबसे पहले मैं लिखता हूं इंपोर्ट Pandas एज पीडी, लिख दिया। ये हमारी Pandas की लाइब्रेरी इंपोर्ट होगी। फिर हम लिखते हैं import seaborn as S N S. ये दो लाइब्रेरीज हमने जो है इस वक्त मेनली इन्हें कॉल कर लिया, रन किया, ये हमारे पास मेन दो लाइब्रेरीज जो है वो कॉल हो जाएंगी and it takes a little bit of time in the beginning, लेकिन बाद में स्मूथली चलता है। अब हम क्या करेंगे, एक डेटा फ्रेम लेके आएंगे ऑनलाइन। जब हमने ये लाइब्रेरी इंस्टॉल की, इसी के अंदर डेटा सेट्स भी आ गए जिन पे हम प्रैक्टिस करने वाले हैं और अपने मशीन लर्निंग या एआई की एप्स भी बनाएंगे। हमने क्या करना है, उसको लोड करना है। तो इस लाइब्रेरी के अंदर एक फंक्शन है जिसका नाम है लोड अंडरस्कोर डेटा सेट, ठीक है। उसको हमने लगाना है, ब्रैकेट ओपन करनी है और इन्वर्टेड कोमा के अंदर आपने डेटा सेट का नाम लिखना है और जो डेटा सेट हम यूज करने वाले हैं that is Titanic for now, ठीक है। मैंने टाइटैनिक लिखा और ये डेटा सेट हमने लोड कर लिया, ठीक है। मैं इसको रन करता हूं यहां से, ये लें जी, टाइटैनिक का डेटा हमारे पास आ गया।
कितने बंदे जिंदा रहे हैं, कितने फौत हो गए, पी क्लास क्या थी, सेक्स क्या था उनका, मेल या फीमेल, एज क्या थी, सिबलिंग स्पाउस थे, ठीक है, पेरेंट चिल्ड्रन थे या नहीं थे, फेयर कितना दिया, so on and so forth. तो इस तरीके से हमारे पास सीबॉर्न के थ्रू ये डेटा आ गया लाइब्रेरी के थ्रू। अब यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि इस डेटा को मैं एक वेरिएबल में स्टोर कर दूं तो आप इसको कश्ती के वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं इस तरीके से। ये जो हमने बेसिक ऑफ python सीखी थी, ठीक है। अब मैं इसको दोबारा से रन करता हूं, आप चेक करें वो प्रिंट नहीं हुआ, यहाँ पे कश्ती के अंदर स्टोर हो गया। और नोटबुक की खासियत ये है, आपको प्रिंट लिखने की जरूरत नहीं है काफी चीजों के साथ। लाइक मैंने सिर्फ कश्ती लिखा है, इट विल बी हेयर। तो हर सेल की आउटपुट उससे नीचे ही दिखाई देगी, आपको अलहदा से टर्मिनल में जाने की जरूरत नहीं है अब। That's, that is the beauty of Jupyter Notebook. अच्छा, जो मैंने वेरिएबल की आपको बात बताई, इस वेरिएबल पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे नजर आ जाएगा कि एक्स का वेरिएबल हमने पहले बनाया था, एंड देन इसको मैं कट कर देता हूँ। If you want to do that you can also remove this variable, इसको रीस्टार्ट भी कर सकते हैं, बट ये कश्ती का वेरिएबल है। आप इस पे क्लिक करेंगे ना तो वो पूरे का पूरा डेटा आपको सेपरेट विंडो में शो हो जाएगा, लाइक दिस। ठीक है, ये हमारे पास डेटा आ गया। ये तो हमने ऑनलाइन डेटा लिया, सही हो गया। अब हम क्या करते हैं, अगर हमने यहां से कोड ही गुम हो गया, चलो दोबारा से लिखते हैं। यहां पे मैं लिखता हूं import pandas as pd and then import seaborn as sns, kashti is equal to sns dot load data set, और इसके अंदर हमने लिखा था Titanic, that was our data set, ठीक है। और इसको हमने इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखा था। अच्छा, बाय द वे, ये मैंने इन्वर्टेड कोमा नहीं ना लगाए तो मुझे कौन सी एरर आई है, नेम एरर। क्यों? क्योंकि ये नाम अवेलेबल नहीं है until you make it as string, ठीक है। कश्ती का डेटा आ गया। अब python का Pandas की लाइब्रेरी का फंक्शन मैं यूज करूंगा और उसका नाम है, हमने अब ये जो डेटा सेट है ना, इसको हमने एक्सेल की फाइल के अंदर स्टोर करना है, ठीक है। एक्सेल की फाइल के अंदर हमने स्टोर करना है डेटा को। कैसे करेंगे? सिंपली पीडी लिखेंगे, ऑब्वियसली जिस भी लाइब्रेरी के आपने फंक्शन लाने हैं पहले उसका नाम लिखेंगे, फिर हम डॉट लगाएंगे, डॉट के बाद उसके सारे हमारे पास फंक्शन आ जाएंगे। अब हमने क्या करना है, राइट करना है, सॉरी पीडी और नो, यस, अच्छा एक चीज आपको और बता दूं, जब हमने ये डेटा सेट को डाउनलोड किया ना, तो ये एक डेटा फ्रेम के अंदर स्टोर हो गया। कश्ती एक डेटा फ्रेम है, वेरिएबल का नाम है कश्ती, ये एक डेटा फ्रेम है। और डेटा फ्रेम कौन सा है? ये, ये Pandas का डेटा फ्रेम है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ये जो कश्ती है, अगर हम इसको लिखेंगे तो ये Pandas का डेटा फ्रेम है, यानी कि Pandas इस डेटा फ्रेम के अंदर ऑटोमेटिकली इन्वॉल्व है, राइट। तो अगर मैं कश्ती यहाँ पे लिखूं और इस डेटा सेट को मैं सेव करना चाहता हूं तो Pandas लिखने की मुझे जरूरत नहीं है, because that is already implemented inside the kashti variable. मैं यहाँ पे लिखूंगा टू, और आप देखें, आप यही पूरे डेटा को क्लिपबोर्ड पे भी लेके जा सकते हैं। क्लिपबोर्ड का पता है ना क्या होता है? कंट्रोल सी आप जब करते हैं उसको क्लिपबोर्ड पे चला जाता है वो। आप एक्सेल में सीधा सेव कर सकते हैं, सीएसवी में भी सेव कर सकते हैं, डिक्शनरी का तो पता लग गया ना आपको क्या होती है, उसके अंदर भी सेव कर सकते हैं, एक्सेल के अंदर भी। There are many other file formats जिनके अंदर आप सेव कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए हम करेंगे एक्सेल के अंदर सेव। एक्सेल के अंदर आपने सेव करना है, ओके, ब्रैकेट ओपन की, आप इसका नाम कोई रखेंगे, फॉर एग्जाम्पल इसका नाम मैं रखता हूं, अ, कश्ती, सिंपली मैं ये रख देता हूं। अब देखिएगा मैं इसको रन करता हूं, पहली एरर आ गई, मॉड्यूल नॉट फाउंड एरर, और नीचे हमारे पास क्या एरर आ रही है, no module name open py Excel. यानी कि जब भी आपने एक्सेल की फाइल्स को हैंडल करना है, you need to install this module, ठीक है, समझ आ गई बात की। मैं इसको कॉपी करता हूं ओपन पाई एक्सेल को। अब आपको एक और तरीका बताता हूं लाइब्रेरीज इंस्टॉल करने का। आप क्या कर सकते हैं, इसी के अंदर आप एक नया कोड यहां पे लिखेंगे, सेल्फ से कोड बनाएंगे और इसी एनवायरनमेंट में रहते हुए यहां पे पिप इंस्टॉल पेस्ट, आप यहां पे ओपन पाई एक्सेल लिखेंगे या कोई भी लाइब्रेरी का नाम, और यहां से रन करेंगे, वो रन हो जाएगी। तो inside that code you are actually installing the libraries. तो ये एक और तरीका है लाइब्रेरी को इंस्टॉल करने का विद इन वन एनवायरनमेंट, ठीक है। अक्सर औकात लोग इसके पीछे एक्सक्लेमेशन मार्क भी लगाते हैं, and now you should actually search कि ये एक्सक्लेमेशन मार्क क्यों लगाता है, ठीक है। सेकेंडली, आप इसको माइनस माइनस क्वाइट करके लिखेंगे तो ये नीचे रोला रप्पा नहीं डालेगा कोई भी कि हमने ये इंस्टॉल कर लिया या हमने नहीं इंस्टॉल किया। No sir, quite E T है मेरे ख्याल से।
यस, इस तरीके से, ठीक है, समझ आ गई बात की। साथ साथ कंट्रोल एस करते जाइएगा, नहीं तो जैसे मेरे साथ हुआ था वही ना हो। अच्छा, अब जैसे आपने इसे इंस्टॉल कर ली है, मैं इसको इस तरह सेव करता हूँ। एक क्वेश्चन आया कि ये कश्ती के अंदर हमने सेव किया है सी बॉर्न के थ्रू, तो ये Pandas में कैसे एम्बेड हो गया? जितना भी Python के अंदर डेटा फ्रेम्स होते हैं, Pandas की लाइब्रेरी उनके साथ लिंक होती है, पैनल डेटाज होते हैं ना, वो Pandas की लाइब्रेरी उनके साथ लिंक होती है। आप कश्ती डायरेक्टली लिख के उसको यूज कर सकते हैं Pandas के फंक्शन को, because those are data frames. अगर ये डेटा फ्रेम ना होता, यानी कि डेटा सेट ना होता जिसमें रोज और कॉलम्स होती हैं, तो इस तरह ना होता। बाय द वे, हमने इसको इस तरीके से लिखा, मॉड्यूल नहीं था, हमने उसको इंस्टॉल किया। आप देखते हैं फिर से एरर आ गई। एरर क्या कहती है वो पढ़ते हैं। एरर कहती है इनवैलिड फाइल पाथ और बफर ऑब्जेक्ट टाइप। फाइल पाथ क्या होता है, अब मैं आपको फाइल पाथ समझाता हूं। ये है जी वो फोल्डर जिसके अंदर हमने पहले दिन काम स्टार्ट किया है, ऐसे ही है। ये इसका नाम है Python प्रैक्टिस। इसके अंदर हमारी फाइल पड़ी है IPYNB, यानी कि करंटली हम यहां पे हैं, इस जगह पे हैं, ठीक है। अगर मैं यहां पे इस फाइल को कोई पाथ देना चाहता हूं, सबसे पहली चीज मैं इसको स्ट्रिंग में लिखूंगा, ठीक है। सेकेंडली मैं यहां पे full stop and forward slash लगाऊंगा। इसका मतलब है इसी फोल्डर के अंदर, फुल स्टॉप का मतलब है यहीं पे, फॉरवर्ड स्लैश का मतलब है इसी फोल्डर के अंदर ये फाइल, ये फाइल का नाम हो गया। क्योंकि हम एक्सेल की फाइल में सेव कर रहे हैं, we need to define the name extension both. तो आजकल की जो extension एक्सेल की कौन सी है, extension क्या है, डॉट एक्सएल एस एक्स, ठीक है, ये हमने लगा दी। अब मैं इसको रन करता हूं, फाइल आ गई जी हमारे पास एक्सेल की, ठीक है। अब चेक करें, ये फाइल यहां पे एक्सेल की पड़ी हुई है, मेरे पास यहाँ पे एक्सेल इसमें इंस्टॉल नहीं है अभी, otherwise I I would have shown you that, लेकिन ये फाइल यहाँ पे पड़ी हुई है, ठीक है। तो फाइल यहाँ पे बन गई। लेकिन अक्सर औकात ऐसा नहीं होता कि हम सेम फोल्डर में फाइल रखना चाह रहे हैं, तो मैं इसको डिलीट करता हूं यहां से, और मैं चाहता हूं कि ये वाला फोल्डर नहीं, इससे एक स्टेप पीछे वाला फोल्डर हो, ये यहां पे सेव हो फाइल। अब मैं क्या करूंगा, इसकी बजाय डबल डॉट लगा दूंगा, यानी कि इससे पीछे वाली डायरेक्टरी।
Hopefully it will work. अक्सर औकात पढ़ाते पढ़ाते ना कुछ चीजें एरर देना स्टार्ट कर देती हैं, और डर, अभी डर नहीं लगा, मुझे पता था ये काम करेगी। एंड हियर यू गो, यहाँ पे आ गई आपकी फाइल। लेकिन अगर मैं चाहता तो यहाँ पे एक नया फोल्डर बना के उसका नाम रखता डेटा सेट्स और इसमें सेव करनी होती, तो मैं क्या करता, तो मैं करता जनाब ये डबल डॉट से हम पीछे चले गए, फॉरवर्ड स्लैश, अब उसके अंदर डेटा अंडरस्कोर सेट्स का फोल्डर है और फॉरवर्ड स्लैश फिर है, यानी कि उस फोल्डर के अंदर ये वाली फाइल बनाओ। And this is how you can define the path of that file. मैं इसको रन करता हूं, अब ये फाइल डेटा सेट्स के अंदर भी बन गई है, ठीक है। सो इस तरीके से आप फाइल को पाथ देते हैं। मैं इसको रिमूव करने लगूं। ओके, अब आपने देखा कि डेटा सेट के अंदर ये कश्ती की फाइल पड़ी है और हम, हम यहां पे काम कर रहे हैं। अच्छा, ये तो हो गया, हमने फाइल को सेव किया एक्सेल के अंदर। अगर हम सीएसवी के अंदर करते, यानी कि कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज वाली फाइल, तो कैसे बनती? मैं सेम वही कुछ लिखता हूं, कश्ती डॉट टू सीएसवी हमने कर देना है ये चीज, और मैं चाहता हूं कि उसी जगह पे जाए, सारा कुछ वही रहेगा। यहां पे एंड पे extension चेंज होके सीएसवी हो जाएगी। अब इसको मैं रन करता हूं, यू विल सी यहां पे कश्ती की सीएसवी फाइल भी आ गई। अब सीएसवी क्या होती है? कॉमा सेपरेटेड वैल्यू। जिस फाइल के अंदर कॉलम्स जहां पे आते हैं वहां पे कॉमा लगा हो उसको बोला जाता है सीएसवी फाइल, ठीक है, लाइक दिस। ये कॉमा कॉमा जहां पे लगा हुआ है, this is comma separated values, यानी कि वैल्यूज कॉमा के साथ सेपरेटेड हैं। एक्सेल के अंदर ये नहीं होता, एक्सेल ऑलरेडी एक डेटा फ्रेम की फॉर्मेट में होती है, ठीक है। तो ऑब्वियसली सीएसवी इस वजह से बनाई जाती है क्योंकि वो स्पेस कम घेरती है बड़े डेटा सेट्स में। ओके, ये तो हो गया how to write a file. यहां पे मैं लिख देता हूं how to write a file. अगर हमने रीड करनी हो, यानी कि आपका अपना डेटा है, तो आप कैसे रीड करेंगे? सिंपल है, मैं आपको दिखाता हूं। अब वो हमने करना है how to read the files. सबसे पहले आपने लिखना है इंपोर्ट Pandas एज पीडी, ठीक है, ये हमने कर लिया। ऑब्वियसली हमने पहले भी किया हुआ है, लेकिन एक दफा ही आपने करना है, एक फाइल में हमने एक दफा कर लिया है ताकि कोड हमारे पास सेव रहे। अब हमने रीड कैसे करनी है, कोई भी वेरिएबल का नाम दे दे, मैं इसको डीएफ का नाम देता हूं, इक्वल टू यहां पे करेंगे पीडी डॉट रीड सीएसवी या एक्सेल जो भी आपने इंपोर्ट करनी है, ठीक है।
मैं यहाँ पे सीएसवी को इंपोर्ट करता हूं इन डेटा फ्रेम, ये कर लिया। अब इसके अंदर आपने फाइल पाथ देना है। यहाँ पे फाइल पाथ क्या है, इससे एक, एक स्टेप पीछे जाना है हमने, डेटा अंडरस्कोर सेट्स के अंदर जाना, और ये python की खूबसूरती है, जिस फोल्डर में आप हो वो आपको इस तरीके से फोल्डर के नाम और फाइल का एड्रेस देने लग जाता है। तो आप क्लिक करेंगे तो आपके पास सीएसवी फाइल आ जाएगी। तो यहाँ पे अगर मैं बाद में डीएफ लिखता हूँ and this is how I can see कि मेरा डेटा इंपोर्ट हो चुका है डीएफ के अंदर। ठीक है, समझ आ गई बात की। अगर आप एक्सेल की फाइल को करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखेंगे pd dot read Excel like df two is equal to pd dot read underscore Excel, ये वाला एक्सेल। तो आप क्या करेंगे, इसके अंदर एक्सेल की एक्सटेंशंस का पाथ देंगे, वो जो फाइल है सॉरी उसका पाथ। तो मैं कॉपी करके यहाँ पे एक्स एल एस एक्स लिखता हूँ, तो ये मेरे पास डी एफ टू आ जाएगा। अब डी एफ अंडरस्कोर टू को मैं यहाँ पे ऐसे प्रिंट कर सकता हूँ। This is how you can see कि आपके पास फाइल्स कैसे रीड की जाती हैं। तो जिन लोगों को ये मसला है कि उनकी फाइल्स कैसे रीड की जाएंगी, you can read it like this. ठीक है, अब डेटा आपके पास आ गया है। अब काम चलता है Pandas का। क्या काम है जी, टॉप टेन रोज देखनी है हमने। बल्कि सबसे पहली चीज, अच्छा जो लोग बार बार कह रहे हैं कि आपने प्रिंट क्यों नहीं लिखा, तो ऑब्वियसली मैंने आपको पहले भी बताया, अगर आप गौर कर रहे हो आपको प्रिंट लिखने की जरूरत नहीं होती जब आप नोटबुक में काम कर रहे हैं। हम सबसे पहला पांडा का फंक्शन देखते हैं। पांडा की tip and tips and tricks start होने वाली हैं। Pandas टिप्स। सबसे पहली चीज, जब भी आप कोई डेटा लेते हैं ना, हम डीएफ को ज्यादातर यूज करेंगे। ठीक है, यहाँ पे डीएफ को यूज कर रहे हैं। उसके साथ आप सबसे पहले इन्फो लगा के देखते हैं कि ये डेटा हमें क्या बताता है। और जैसे ही आप लिखते हैं ना, उस डेटा की सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपके यहाँ पे, वो कहते हैं ना बंगाली बाबा महबूब आपके कदमों में, यहाँ पे Pandas कहता है डेटा आपके कदमों में, यानी कदमों में लिटरली कदमों में नहीं, लेकिन वैसे आपके पास यहाँ पे इंफॉर्मेशन आ जाती है। इसकी टोटल रोज हैं जी आठ सौ इक्यानवे डेटा की, ठीक है, और हमारे पास टोटल कॉलम कितने हैं, सोलह। अब जीरो टू एट, एट नाइनटी का क्या मतलब है, किसी को समझ है? इंडेक्स है, जीरो से स्टार्ट हो रहे होके आठ सौ नब्बे तक इंडेक्स जा रहा है, ठीक है, ये मतलब है। देन आपके सोलह कॉलम है, और ये सोलह के सोलह कॉलम्स यहाँ पे आपके सामने प्रिंटेड हैं जीरो से पंद्रह तक, ठीक है, समझ आ गई बात की। और यहाँ पे कितनी रोज हैं, आठ सौ इक्यानवे। जहां पे आठ सौ इक्यानवे नहीं है, इसका मतलब उस बंदे का डेटा मिसिंग है टाइटैनिक में।
ठीक है, जहां पे मिसिंग डाटा वो इस तरीके से आपको नजर आ जाएगा, राइट। तो पहला काम हम इन्फो का करते हैं। ये आपको ये भी बताता है कि ये डेटा टाइप क्या है, यानी कि एक कॉलम में इंटीजर है, फ्लोट है, ऑब्जेक्ट है, क्या है, सही है। ये चेक करें इन्फो। तो इस तरीके से आपको Pandas जो है वो पूरी इंफॉर्मेशन दे देती है, ठीक है। अगला काम हम क्या करते हैं, हम टॉप रोज देखनी चाहते हैं, ठीक है। और अगर मैं df dot head लिखूं, अब ये मैं बैठा हूं, मुझे पूरा एक डेटा तसव्वुर करें, मेरा हेड मतलब टॉप टॉप की जो इंपॉर्टेंट चीजें वो सामने आ जाएं, ठीक है। इसी तरह डेटा का हेड है, यहाँ पे डेटा का हेड हमने रन किया, हमारे पास टॉप फाइव रोज आ गई डेटा की, ठीक है। अगर आप टॉप टेन लेना चाहते हैं, हेड के अंदर टेन लिख दें, सिंपल, ये आपके पास डेटा आ गया, प्रिंट हो गया, सही है। अच्छा, अगर मैंने बॉटम रोज देखनी है तो हम क्या करेंगे, यहां पे लिखेंगे df dot टेल, ये गया जी टेल। तो इस तरीके से आप लास्ट वाली पांच रोज देख लेते हैं, ठीक है। और इसी तरीके से हम आहिस्ता आहिस्ता आगे चलते जाएंगे। अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स क्या हैं, ऑब्जेक्ट क्या वैल्यू देते हैं और कैटेगोरिकल वेरिएबल्स क्या होते हैं, बाकी चीजें क्या होती हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर्स में मैं आपको प्रॉपर वे में ये बताने वाला हूँ। जो कल हमारा लेक्चर होगा उसके अंदर हम डेटा, डेटा की टाइप, डेटा स्ट्रक्चर, सैम्पलिंग क्या होती है, बेसिक मेथड्स कौन से हैं, डेटा स्ट्रक्चर्स कैसे किस तरीके से हम काउंट करते हैं और किस तरीके से हम उनको python या एआई के साथ लिंक करते हैं। We are going to see that tomorrow. और अब ये चीज तो मैंने आपको बता दी है। अब आपने काम क्या करना है, एक तो मार्कडाउन की जो वीडियो मैं आपको सेंड करूंगा बहत्तर मिनट्स की, वो प्लीज जरूर देखिएगा। सेकंड, ये Pandas की लाइब्रेरी के अंदर गेटिंग स्टार्टेड में अगर आप जाएं तो यहां पे करके let me see, no not here, it was in documentation और user guide I guess, ten minutes to Pandas, user guide में जाके टेन मिनट्स टू Pandas, आपने ये दस मिनट्स टू Pandas की प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। हर एक फंक्शन इनका गौर से देखना है और ये किस तरीके से काम करता है आपने वो समझना है, ठीक है। टेन मिनट्स टू Pandas, और ये हर किसी ने प्रैक्टिस करके वो नोटबुक जो है वो सेंड करनी है डिस्कॉर्ड के चैनल में। It's for you guys, अगर आप करेंगे तो आपकी प्रैक्टिस अच्छी होती जाएगी। अब इसी के साथ आज का जो लेक्चर है उसे मैं यहाँ पे रोकता हूँ।